जी हाँ दोस्तो अभी अभी रस्तोई गैस सिलेंडर को लेकर के हमारे भारत के सरकार ने दो बड़े अपडेट जारी किये हैं दोस्तो बता दे कि हमारे गैस सिलेंडर को लेकर के किंदर सरकार ने जो दो बड़े अपडेट जारी किये हैं इसके बारे में हम आज आपको संपरोड जानकारी बताएंगे अगर आपकी घर में भीच आए कोई साभी रसोई ग्यास लेंडर है तो इस वीडियो में बननेगा हमारे साथ एकदम अन्त तक और पूरा लाश्ट तक ज़रूर देख लिजेगा वीडियो में आगे बनने से पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि हम जो भी रसोई ग्यास लेंडर को ले करके आगे जो भी छोटी और बड़ी खबर की जानकारी अपलोड करेंगे तो उसकी नोट्फिकेशन आपको सिंपल और आसानी से मिल जाये करेगी दोस्तों सबसे पहले हम बड़ी खबर के बारे में जानकारी जान लेते हैं कि आखिरिकार हमारे किंदर सरकार ने कौँ सा आपके लिए बुरी खबर जारी किया है और इसके बाद आपको बताएंगे कि हमारे किंदर सरकार दूसरी जो सबसे बड़ी खुसकबरी जारी किया है वो हमारे भारत के सरकार ने क्या जारी किया है तो सबसे पहले दोस्तों बता दें कि भारत पेट्रोलियम कारप्रेशन लिमिटेड बीपीसियल द्वारा यह डिस्टिबूटर में कहा गया है कि जो आपके कामर्सियल सिलेंडर पर पहले आपको ब्योस्था और सुविधाय मिलती थी ओपसे आपको हमारे भारत के सरकार के त उसके उपर जो आपको सभी ब्योस्थाय मिलती थी अपसे आपको 25 नॉमबर 2022 से वो ब्योस्था और सुविधा नहीं मिलेगी तो हमारे किंदर सरकार ने बहुत ही जादा सक्ट और बहुत ही जादा बुरी खबर यारी किया है और इसके बाद एक हमारे जो सबसे बड़ी ख सिलंडर 14.2 किलो ग्राम में हमारे किंदर सरकार बहुत ही बड़ी गिरावट करने वाले हैं एक नॉमबर 2022 से तो है ना एक आपी अच्छी और बहुत ही जादा गोड़ निउस अगर आपके घर में 14.2 किलो ग्राम वाला रसोई गया सिलंडर है तो आपके लिए अच्छी ख सिलंडर है तो इतनी बात में नीचे कॉमेंट करके आप बता दीजेगा तो चलिए इसी ख़बर के साथ आज का यारस्तोई गया सिलंडर का वीडियो यहीं पर फिनिस करते हैं मिलता है को और ने जानकारी के साथ एक और नई अपडेट की वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मात्रा